प्रिय व्यूअर्स, ये SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत विश्व में रेशम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। दूसरा, भारत विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जहां सभी पांच प्रमुख प्रकार का रेशम पाया जाता है। तीसरा, रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए केवल एक और तीन, बी केवल दो, सी केवल दो और तीन, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। असम सरकार महात्मा गांधी और खादी के लिए उनके आंदोलन को श्रद्धांजलि देने के लिए चरणबद्ध तरीके से ग्रेड फोर कर्मचारियों को खादी शर्ट, एरी शॉल और एरी स्टॉल प्रदान करेगी। यह कदम आत्मनिर्भर भारत का एक हिस्सा है जो असम के बुनकरों को आर्थिक मजबूती प्रदान करेगा। चीन रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है जिसके बाद भारत का स्थान है। रेशम के कीटों का पालन सेरीकल्चर कहलाता है। भारत विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जहां सभी पांच प्रमुख प्रकार का रेशम पाया जाता है। इन्हें दो श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। पहला मलबरी सिल्क मुख्य रूप से कर्नाटक में पाया जाता है। दूसरा गैर मलबरी सिल्क जिसमें आता है शीतोष्ण टसर सिल्क, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, झारखंड और आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। उष्णकटिबंधीय टसर सिल्क उप हिमालयी पट्टी, मणिपुर, असम, मेघालय आदि में पाया जाता है। मुगा सिल्क असम में, एरी सिल्क असम, ओडिशा और बिहार में पाया जाता है। इस प्रकार कथन एक, दो और तीन सही है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। समाचारों में रहा बागसारा प्रांत किस राज्य में अवस्थित है? A Rajasthan, B Maharashtra, C Madhya Pradesh, D Gujarat. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। हाल ही में गुजरात सरकार ने अमरेली जिले में अवस्थित बागसारा को एक नया प्रांत बनाने का फैसला किया है। यह राज्य में राजस्व सेवाओं को मजबूती प्रदान करेगा। यह जिला मूंगफली, कपास और गेहूं की खेती के लिए जाना जाता है। नवनिर्मित बागसारा प्रांत के संदर्भ में लिया गया निर्णय 26 जनवरी से लागू होगा, जिसमें बागसरा और वाडिया तालुका शामिल हैं। बड़े भौगोलिक क्षेत्रों वाले जिले में लोगों को बहुत सी असुविधाओं का सामना करना पड़ता है। अतः राज्य सरकार प्रशासनिक सुविधा, तीव्र विकास, कार्य का बोझ कम करने और समय की बचत के लिए छोटे जिलों तथा तालुकाओं का पुनर्गठन कर रही है। प्रांत सौराष्ट्र प्रायद्वीप में स्थित काठियावाड़ के मूल दस ऐतिहासिक क्षेत्रों के कुछ हिस्सों के लिए पारंपरिक नाम है।
इस प्रकार उपरोक्त सभी कथन सही हैं, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। EBITDA के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, EBITDA ब्याज पूर्व आयकर, मूल्यह्रास तथा ऋण भुगतान मापन प्रणाली है। दूसरा, इसका उपयोग किसी कंपनी के समग्र वित्तीय प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। EBITDA ब्याज पूर्व आय कर, मूल्यह्रास और ऋण भुगतान मापन प्रणाली है, जिसका उपयोग किसी कंपनी के समग्र वित्तीय प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है। इसके द्वारा कंपनी को होने वाला लाभ का पता लगाया जाता है। इसका उपयोग कंपनियों के वित्तीय स्वास्थ्य की तुलना करने तथा विभिन्न कर दरों और मूल्यह्रास नीतियों वाली फर्मों का मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। देखते हैं आज के अपने चौथे प्रश्न को। सिंगल विंडो क्लियरेंस पोर्टल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने सिंगल विंडो क्लियरेंस पोर्टल का शुभारंभ किया है। दूसरा, यह न्यूनतम सरकार अधिकतम शासन की अवधारणा पर आधारित है। तीसरा, यह भारत में नवीकरणीय ऊर्जा पर आधारित उद्योगों को शुरू करने के लिए आवश्यक मंजूरी प्रदान करता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए केवल एक और तीन, बी केवल दो और तीन, सी केवल दो, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। कोयला मंत्रालय ने एक एकीकृत मंच single window clearance portal launch किया है। यह भारत में कोयला खदान शुरू करने के लिए आवश्यक मंजूरी प्रदान करता है। सिंगल विंडो क्लियरेंस पोर्टल न्यूनतम सरकार अधिकतम शासन की अवधारणा पर आधारित है। यह भारतीय कोयला क्षेत्र में व्यापार सुगमता के लिए एक मील का पत्थर सिद्ध होगा। वर्तमान में देश में कोयला खदान शुरू करने से पहले लगभग 19 प्रमुख अनुमोदन या मंजूरियां प्रदान करना आवश्यक है। इस प्रकार कथन एक और तीन सही नहीं है, जबकि कथन दो गलत है। इसलिए इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अपने अंतिम प्रश्न की ओर। लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह 20 अंकों की यूनिक संख्या होती है जिसका प्रयोग वित्तीय लेन देन हेतु लीगल एंटिटी की पहचान करने के लिए किया जाता है। दूसरा, इस प्रणाली की शुरुआत रिजर्व बैंक द्वारा की गई है जो 1 अप्रैल 2021 से प्रभावी होगी। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। हाल ही में रिजर्व बैंक ने रियल टाइम ग्रास सेटलमेंट तथा नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर के द्वारा 50 करोड़ और उससे अधिक के सभी भुगतान एवं लेन देनों के लिए लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर नामक प्रणाली की शुरुआत की घोषणा की है। लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर प्रणाली 1 अप्रैल से प्रभावी हो जाएगी। लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर 20 अंकों की विशिष्ट संख्या होती है, जिसका प्रयोग विश्व भर में वित्तीय लेन देन के लिए तथा पार्टियों या लीगल एंटिटी की पहचान करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी।